पानीपुरी बनाने की पूरी जानकरी मतलब कि पानीपुरी में कौन सा आटा यूज होता है और किस तरह से जैक्सन मशीन की मसीन से बनाया जाता है? आज हम सब बताएंगे, सबसे पहले हम आटे के बारे में माहिती देंगे, जैसे कि हमने उसमें तंदूरी आटा, गेहु काटा, सूजी, उड़त काटा, खाने का सोडा और भी दो-तिन आटा यूज किया, ये हमने 5 किलो आटा लिया है और धाई लिटर पानी यूज किया है, आटा इसी तरह रखना है, ज्यादा टाइट भी नहीं, ज्यादा मुलायम भी नहीं, आटा गुतने की बड़ी मशीन चाहिए, तो भी आपको मिल जाएगी, जैसे कि ये 5 केजी की आटा गुतने वाली मशीन है, इसमें आपको 10 केजी, 15 केजी, 20 केजी, 30 केजी या 50 केजी की भी चाहिए, तो भी आपको जैक्सन मशीन से मिल जाएगी, हम आपको हमारी जैक्सन की बड़ी मशीन भी दिखाते हैं, ये 20 केजी की आटा गुतने वाली मशीन है, आपको ज्यादा आटा गुतना है, तो आप ये बड़ी वाली मशीन भी खरिच सकते हैं, आपको आटा इस सकते हैं इस मशीन में आपको एक गुला कट करने की जरूरत ही नहीं है और साइड वाला आटा भी आपको उठाने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि वो भी काम मशीन ही कर देगी आपको एक एक पूरी को उठाना ही नहीं पड़ेगा क्योंकि ये मशीन ही सिधे कपड़े पे सारी की सारी पूरी कपड़े पे ही आएगी आपको मशीन के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप हमको 9904395580 नबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं आप देख सकते हैं पूरी की फिनिशिंग कितनी बढ़िया है जैक्सन मशीन का यही तो फाइदा है सभी पूरी एक जैसी बनेगी और बढ़िया फूलेगी देखिए जैक्सन मशीन की बनाई हुई पूरिया कितनी बढ़िया फूल रही है आपको पानी पूरी कटिंग मशीन में कम कैपेसिटी में चाहिए तो भी मिल जाएगी ज़्यादा कैपेसिटी में चाहिए तो भी मिल जाएगी आप देख सकते हैं कि जैक्सन की मशीन से बनाके हमारे क्लाइन कितना बढ़िया बिजनेस करते हैं यह पूरी देखिए कितना क्रिस्पी है आप देखिए यह सभी पूरी एक समान फूली हुई है आपको पूरी की साइस छोटी चाहिए या बड़ी चाहिए आपको इसी मशीन में हो जाएगी देखिए जैक्सन मशीन की बनी हुई पूरी का कितना बढ़िया बिजनेस हो रहा है आपको पूरी की साइज जैसे की पतला चाहिए या मोटा चाहिए तो भी आपको इसी मशीन में हो जाएगा इस तरह से सौसो पूरी का पैकेट बनता है और सप्लाई होता है आपको इस मशीन की और भी जानकारी चाहिए तो आप स्क्रीन पे दिये हुए नमबर पे कॉंटक कर सकते हैं जैक्सन का ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद